हेलो एवरीवन, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं काजल धामी आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Pupil teacher में। आज की इस वीडियो से मैं आप लोगों के लिए CTET Paper 2 Science का जो एनसीईआरटी सीरीज़ है ये शुरू कर रही हूँ। और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ जो हमारा एक इंपॉर्टेंट चैप्टर यहाँ पे साइंस में पूछा जाता है जो कि है लाइट यानी कि प्रकाश, इस चैप्टर को कंप्लीट कवर करूँगी। आपको पता है अगर आपने एनसीईआरटी पढ़ा है तो ये चैप्टर आपको क्लास 6 में भी मिलेगा, यही चैप्टर आपको क्लास 8 में भी मिलेगा। मैं आप लोगों के साथ कंबाइन करके ये चैप्टर डिस्कस करूँगी ताकि आपका क्लास 6 का, क्लास 8 का, दोनों का कंटेंट साथ में यहाँ पे कवर हो जाए। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो आप प्लेलिस्ट सेक्शन विजिट कर सकते हैं जिसमें आपको सीटेट परीक्षा से रिलेटेड इंपॉर्टेंट वीडियोस यहाँ पे मिल जाएगी। तो चलिए अब आपके स्क्रीन में यहाँ पे ये टॉपिक शो होगा, इस टॉपिक को मैं आपके साथ डिस्कस करती हूँ, उसके बाद इस टॉपिक के हम प्रश्नों को हल करेंगे। चलिए सेशन को शुरू करते हैं और लाइट चैप्टर को कवर करते हैं जो कि कम्प्लीटली आपका एनसीईआरटी बेस्ड होगा। अगर आप CTET Paper 2 में ही साइंस की तैयारी कर रहे हैं तो ये सेशन आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहने वाले हैं, जिसमें हम कंटेंट और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को कवर करेंगे। तो देखिए अगर मैं लाइट चैप्टर की बात करूं और लाइट यानी कि प्रकाश की बात करूं तो ये क्या है। लाइट आपका एनर्जी का एक फॉर्म है जो कि हमें एक सेंसेशन देता है, एक अनुभूति देता है जिससे हम किसी भी चीज़ को देख पाते हैं। अगर हमारे आसपास लाइट ना हो तो हम चीज़ों को नहीं देख पाएंगे। इसके अलावा देखिए हमारे आसपास लाइट होने की वजह से जो स्टार्स होते हैं, जो आपके तारे होते हैं, वो जो ट्विंकल करते हैं, ये इफेक्ट हम लोगों को लाइट की मदद से दिख पाता है। इसके अलावा हमारे आसपास जो ब्यूटीफुल कलर दिखाई पड़ते हैं, बारिश के बाद जो इंद्रधनुष यानी कि रेनबो आता है, ये भी आपका लाइट की मदद से होता है। और साथ ही साथ अगर लाइट किसी भी मीडियम में जाता है तो वो बेंट होता है। ये सारे के सारा जो फिनोमिना होता है ये किसकी वजह से होता है, लाइट की वजह से होता है। अब देखिए लाइट के बारे में जब हम पढ़ने बैठे हैं तो हम लोगों को लाइट के कुछ रूल जो हैं या फिर लॉ जो है ये पढ़ने होते हैं, जैसे कि यहाँ पे लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन। अब देखिए यहाँ पे जो रिफ्लेक्शन का लॉ है ये क्या बोलता है, अगर लाइट किसी भी पॉलिश सरफेस से जाके टकराए, पॉलिश सरफेस यानी कि जिसका एक साइड आपका पॉलिश हो, या फिर आप कह सकते हैं किसी भी मिरर से जाके अगर लाइट आपकी टकराती है तो ये फिनोमिना आपका देखने को मिलता है। और इसके बेस पे इस बार सीटेट के एग्जाम में एक क्वेश्चन भी पूछा गया था, वो भी हम कवर करेंगे। तो देखिए लाइट जब भी आपका किसी पॉलिश सरफेस से टकराती है तो जो रे आपका यहाँ पे मिरर की तरफ जा रही होती है इसको बोलते हैं हम इंसिडेंट रे। इसके अलावा जो रे आपका यहाँ पे मिरर से टकरा के निकलती है इसको बोलते हैं आपका रिफ्लेक्टेड रे। और इनके बीच में एक इमेजिनरी लाइन होती है जिसको हम बोलते हैं नॉर्मल।
और नॉर्मल के साथ इंसिडेंट रे जो एंगल बनाता है इसे एंगल आई, और नॉर्मल के साथ रिफ्लेक्टेड रे जो एंगल बनाता है इसे एंगल आर बोलते हैं। तो ये है आपका यहाँ पे लाइट किस तरीके से किसी भी मिरर से स्ट्राइक होती है। इसके कुछ एग्जाम्पल अगर हम दें तो आपने देखा होगा कि जब आपकी वॉच के ऊपर अगर सन की रेस पड़ती है तो उसका जो प्रतिबिंब है, उसका एक तरीके से जो रिफ्लेक्शन है किसी और जगह दीवार पे आपको देखने को मिलता है। तो रिफ्लेक्शन के कुछ यहाँ पे लॉ भी हैं जिनको अभी हम डिस्कस करेंगे। अब देखिए ये जो लॉ है ये क्या है। रिफ्लेक्शन के यहाँ पे दो लॉ हैं जिसको अभी हम देखने वाले हैं, और इससे पहले एक बार रिफ्लेक्शन क्या है उसी को देख लेते हैं। रिफ्लेक्शन क्या है, जब आपकी कोई जो लाइट हो वो आपका किसी भी पॉलिश सरफेस से स्ट्राइक हो और स्ट्राइक होने के बाद वो बाउंस हो जाए, वो भी सेम मीडियम में, तो इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, इस फिनोमिना को हम रिफ्लेक्शन के नाम से जानते हैं। इसके अलावा देखिए जो रे आपका यहाँ पे, जो लाइट की रे आपका सरफेस पे आके टकरा रही होती है इसको क्या बोलते हैं, इसको हम इंसिडेंट रे बोलते हैं, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके अलावा कुछ और टर्म्स हैं जो कि हम लोगों को यहाँ पे जानना है, जैसे कि यहाँ पे आपका अगला टर्म है जो कि है रिफ्लेक्टेड रे। अब देखिए ये जो रिफ्लेक्टेड रे होता है ये क्या है, जब आपकी लाइट किसी भी सरफेस से जाके स्ट्राइक होती है उसके बाद वो आपका बाउंस बैक होती है, तो जिस डायरेक्शन में ये जाएगी इसको बोलेंगे आपका रिफ्लेक्टेड रे। और साथ ही साथ नॉर्मल क्या होता है, ये एक तरीके का इमेजिनरी लाइन है जो कि परपेंडिकुलर होता है आपका किससे, आपका मिरर से। तो इस तरीके के बेसिक आपको ये टर्म्स के बारे में पता होना चाहिए, क्योंकि जब क्वेश्चन में इन टर्म्स का जिक्र हो तो आपको इनके बारे में पता हो। इसके अलावा देखिए, इसके अलावा अगर हम यहाँ पे आगे बढ़ें तो हम लोगों को यहाँ पे जो लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन है इसके दोनों लॉ को अभी बहुत अच्छे तरीके से समझना है। पहला लॉ तो ये है कि आपका जो इनकमिंग लाइट है यानी कि जो इंसिडेंट रे है, जो रिफ्लेक्टेड रे है और नॉर्मल है, तीनों एक ही प्लेन में होने चाहिए। साथ ही साथ दूसरा लॉ ये है कि ये जो एंगल आई और एंगल are है ये बराबर होने चाहिए। ये दो लॉ जब आपका फॉलो होगा तभी लाइट आपका यहाँ पे रिफ्लेक्ट होगी, यानी कि लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन यहाँ पे पूरा माना जाएगा। अब देखिए इस चीज़ को यहाँ पे हमने एक्सप्लेन भी किया है, जिसमें यहाँ पे बताया गया है कि जो एंगल आई हो यानी कि एंगल ऑफ इंसिडेंट हो वो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन के बराबर हो, यानी कि दोनों बराबर हो। इसके अलावा इंसिडेंट रे नॉर्मल जिस पॉइंट पे ये लाइट आपका इंसिडेंट कर रही है यानी कि जिस पॉइंट पे ये टकरा रही है उस पॉइंट की बात की जा रही है, और जो रिफ्लेक्टेड रे है वो तीनों की तीनों सेम प्लेन में होनी चाहिए। और अगर ये दोनों लॉ जो हैं ये फॉलो होते हैं तब जाके आपका लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन यहाँ पे देखने को मिलता है। I hope यहाँ तक आपको चीज़ें ये क्लियर हुई होंगी। अब देखिए यहाँ पे आपको बता रखा है कि जो रिफ्लेक्शन होता है ये भी आपका दो तरीके का है, एक है आपका नियमित तरीके से जो आपका रेगुलर रिफ्लेक्शन होता है, जो कि आपका स्मूथ सरफेस जैसे कि आपका जो प्लेन मिरर है इसके ऊपर देखने को मिलता है, जिसमें इन सारी इंसिडेंट रे आपस में पैरेलल होती हैं और सारी रिफ्लेक्टेड रे आपस में पैरेलल होती हैं, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। जितनी भी आपकी ब्लैक कलर की लाइन है वो इंसिडेंट रे है और जो ब्लू कलर की लाइन है वो रिफ्लेक्टेड रे है। तो इस तरीके से आपको पता चलेगा कि यहाँ पर रेगुलर रिफ्लेक्शन हो रहा है, क्योंकि जितनी इंसिडेंट रे है वो तो आपस में बराबर है ही, पर साथ ही साथ जितनी रिफ्लेक्ट होके ये रे निकल रही हैं ये भी आपस में बराबर है। तो ये आपका होता है रेगुलर रिफ्लेक्शन। इसके अलावा दूसरा टाइप आपका होता है इर्रेगुलर रिफ्लेक्शन, जो कि आपका किसके ऊपर देखने को मिलता है, जो कि आपका अनपॉलिश सरफेस, जैसे कि आप मान के चलिए कि आपने एल्यूमिनियम फॉइल पेपर लिया, उसको थोड़ा सा क्रश कर दिया, क्रश करके जब हम उसे खोलेंगे तो भी वो थोड़ा सा इस तरीके से खुरदुरा दिखेगा, यानी कि यह आपका कैसा हो जाएगा, इर्रेगुलर सरफेस हो जाएगा। अब जब आप इस पे लाइट पास करेंगे तो जितनी लाइट इस पे पास होंगी वो तो आपका एक दूसरे से पैरेलल होंगी, पर जो लाइट आपके रिफ्लेक्ट होके जाएगी वो आपका एक दूसरे के पैरेलल नहीं होगी, वो किसी भी डायरेक्शन में हो सकती है। और क्योंकि रिफ्लेक्टेड रे यहाँ पे क्या है कि एक दूसरे के पैरेलल नहीं है, तो इसीलिए हम इसे इर्रेगुलर रिफ्लेक्शन के नाम से जानते हैं। I hope यहाँ तक आपको चीज़ें क्लियर हुई होंगी। इसके बाद ज़रा हम आगे देखते हैं। अब देखिए यहाँ पे हम लोगों को प्लेन मिरर के बारे में बता रखा है, बट प्लेन मिरर के बारे में जानने से पहले ज़रा मैं आप लोगों के साथ ये जो मैंने कॉन्सेप्ट अभी आपके साथ डिस्कस किया रिफ्लेक्शन का, इससे रिलेटेड जो आपके पेपर में क्वेश्चन पूछा गया है वो मैं आपके साथ डिस्कस करती हूँ, फिर हम प्लेन मिरर की तरफ बढ़ेंगे। देखिए यहाँ पे हम लोगों से एक क्वेश्चन पूछ रखा है जिसमें ये बोल रखा है कि दो आपके मिरर हैं और ये जो दोनों मिरर हैं एक दूसरे के राइट एंगल पे है। राइट एंगल पे यानी कि ये दोनों मिरर किस तरीके से हैं, ये दोनों मिरर आपके दिखने में कुछ इस तरीके से हैं। तो मैंने यहाँ पे आपके लिए दो मिरर यहाँ पे बना दिया जो कि एक दूसरे से कितने डिग्री पे, ये 90 डिग्री पे। ये हमें क्वेश्चन में सबसे पहले यहाँ पे बताया गया और इसकी एक साइड को मैं यहाँ पे आप लोगों के लिए पॉलिश कर दे रही हूँ। आ, इसके अलावा देखिए अगर हम आगे बढ़ें तो यहाँ पे बोल रखा है अगर ये मिरर ए है और ये मिरर बी है, जो कि मैंने यहाँ पे मेंशन भी कर दिया है। अब देखिए आगे क्या बोल रखा है कि एक लाइट है जो कि आपका मिरर ए पे 30 डिग्री पे स्ट्राइक हो रही है, तो 30 डिग्री पे आके ये इस तरीके से यहाँ पे स्ट्राइक हो रही है। तो यहाँ पे आपका इस तरीके से एक नॉर्मल आपका बन जाएगा। इसको थोड़ा छोटा बना लेती हूँ ताकि ये देखने में दिक्कत ना हो। तो ये मैंने बनाया है यहाँ पे आपका नॉर्मल, और यहाँ पे बोल रखा है कि ये मिरर ए से 30 डिग्री पे आपका क्या हो रही है, इंसिडेंट हो रही है। तो यहाँ पे ये जो एंगल आपका बन जाएगा, ये एंगल कितने डिग्री का बनेगा, ये एंगल आपका 30 डिग्री का बनेगा।
जो कि मैंने यहाँ पे मेंशन कर दिया 30 डिग्री। अब देखिए इसके अलावा अब अगर ये 30 डिग्री पे इंसिडेंट हो रहा है तो 30 डिग्री पे ही आपका रिफ्लेक्ट होगा, तो 30 डिग्री यहाँ पर भी आपका बन जाएगा, क्योंकि इंसिडेंट रे और रिफ्लेक्टेड रे आपस में बराबर होती है, तब जाके आपका लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन होता है। अब देखिए यहाँ पे एक चीज़ गौर करने वाली ये है कि अगर ये 90 डिग्री है और साथ ही साथ यहाँ पे आपको ये 30 डिग्री दे रखा है, तो अगर ये आपका नॉर्मल वाली लाइन है और अगर आप यहाँ पे लीनियर पेयर के हिसाब से भी देखते हैं तो भी आपका ये कितने डिग्री का बनेगा, ये आपका 60 डिग्री बनेगा। तो यहाँ पे मैंने 60 डिग्री बना दिया, यहाँ पे ट्रायंगल की प्रॉपर्टी लगा के, तो इस हिसाब से ये बन जाएगा आपका 30 डिग्री। तो देखिए यहाँ पे ट्रायंगल की प्रॉपर्टी लगी है। अब इसके अलावा यहाँ पे बोल रखा है कि अब ये मिरर बी से भी स्ट्राइक हो रहा है, मिरर बी से मैंने यहाँ पे आपका स्ट्राइक कर दिया। अब देखिए यहाँ पे मिरर बी से स्ट्राइक होगा तो ये इसका ये नॉर्मल बन जाएगा, और साथ ही साथ यहाँ पे आपको पता है कि नॉर्मल जो होता है वो 90 डिग्री पे होता है, और अगर ये 30 डिग्री है तो ये वाला जो एंगल होगा ये 60 होगा, और ये एंगल 60 होगा तो इसके बगल वाला भी 60 होगा। तो इस तरीके से आपका रिफ्लेक्शन का आपका पूरा मैंने फिनोमिना बना दिया। और ये जो क्वेश्चन है ये आपका क्लास एट्थ की एनसीईआरटी के एक्सरसाइज का क्वेश्चन है। तो देखिए आपको एनसीईआरटी से बाहर कुछ नहीं पढ़ना होता है, ये एक्सरसाइज का क्वेश्चन यहाँ पे हमें दे रखा है। अब आगे क्या बोल रखा है, आगे यहाँ पे बोल रखा है कि आपको यहाँ पे एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन बताना है ए और बी का। तो अगर आप गौर करें तो यहाँ पे आप देखेंगे कि एंगल ए से यानी कि मिरर ए से जब इसका रिफ्लेक्शन हो रहा था तो इसका एंगल कितना था, इसका एंगल था यहाँ पे आपका 30। देखिए मैं यहाँ पे डार्क कर रही हूँ। इसके अलावा जब मिरर बी से ये आपका रिफ्लेक्ट हो रहा है तो इसका एंगल कितना है, 60। तो आपका कौन सा ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट होगा, यहाँ पे आपका पहला ऑप्शन करेक्ट होगा जिसमें 30 और 60 यहाँ पे दे रखा है। आप इस जो मैंने ये इमेज बनाई है आप इसे यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं अपने नोट्स में। अब आप चाहें तो इसी क्वेश्चन को यहाँ पे हिंदी में भी आप रीड कर सकते हैं, जिसमें यहाँ पे बता रखा है कि जो दो दर्पण है ये दो दर्पण आपके समकोण हैं यानी कि 90 डिग्री पे है। अगर एक प्रकाश की आने वाली जो किरण है वो दर्पण ए में 30 डिग्री से टकराती है और उसके बाद दर्पण बी से टकराती है, तो आपको बताना है कि यहाँ पे जो रिफ्लेक्शन होगा ए और बी के तहत ये कितना कितना होगा। I hope ये क्वेश्चन जो मैंने आपके साथ डिस्कस किया ये आपको क्लियर हुआ होगा। अब चलिए हम आगे यानी कि प्लेन मिरर के कॉन्सेप्ट को डिस्कस करें। अब हम डिस्कस करने वाले हैं यहाँ पे प्लेन मिरर के कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में। आपने अगर सीटेट के प्रीवियस ईयर के पेपर देखे हैं तो ये टॉपिक बहुत कॉमन माना जाता है, इससे आपके काफ़ी अच्छे खासे क्वेश्चन यहाँ पे बन जाते हैं। अब देखिए अगर मैं प्लेन मिरर की बात करूँ तो प्लेन मिरर में आपकी जो इमेज है वो किस तरीके से बनती है, सबसे पहले मैं आपके साथ ये डिस्कस करना चाहती हूँ। तो देखिए अगर आपका ये एक आपका सरफेस है और इसके ऊपर मैंने यहाँ पे एक प्लेन मिरर रख दिया, तो देखिए इसमें इमेज फॉर्मेशन किस तरीके से होगी। अगर एक ऑब्जेक्ट आपका यहाँ पे है तो देखिए इस ऑब्जेक्ट से आपकी जो पहली रे निकलती है वो आपका इस तरीके से मिरर से टकराती है। और आपको पता है कि इमेज फॉर्मेशन के लिए कम से कम दो आपकी रेज चाहिए होती हैं, तो दूसरी रे आपका जैसे कि हमारे लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन को फॉलो करते हुए इस तरीके से टकराएगी और ये इंसिडेंट यहाँ पे रिफ्लेक्ट होते हुए ये निकल जाती है। अब देखिए यहाँ पे मेरे एक सवाल का आप जवाब दीजिएगा। मैंने जो पहले वाली रे, ये रे बनाई है ये जस्ट टकरा के आपके बाउंस बैक होके आ रही है, और जो ये रे वन है और ये रे मैंने नीचे बना दी टू। आप मुझे बताइए कि क्या ये दोनों रे आपस में मीट करेंगी? तो आप कहेंगे कि पहली वाली रे तो सीधी निकल रही है जबकि दूसरी वाली रे आपकी दूसरी दिशा में जा रही है। अगर मुझे यहाँ पे इमेज फॉर्मेशन कराना है तो इनको आगे की तरफ यहाँ पे बढ़ाना होगा, और अगर ये आगे की तरफ यहाँ पे बढ़ती हैं तो इमेज जो है आपका प्लेन मिरर में किस जगह पे बनता है, बिहाइंड द मिरर, यानी कि मिरर के पीछे इमेज बनती है, जिसको हम क्या बोलते हैं, जिसको हम वर्चुअल इमेज बोलते हैं। सबसे पहले ये, इसके अलावा ऑब्जेक्ट आपका सीधा खड़ा है और इमेज भी सीधा है, तो इसके लिए एक शब्द का प्रयोग किया जाता है इरेक्ट। और साथ ही साथ अगर आप डिस्टेंस वाइज भी देखें, ये मैंने हाथ से बना रखा है, इस हिसाब से भी डिस्टेंस वाइज अगर देखें तो ऑब्जेक्ट जितना दूर है इमेज भी उतना दूर रहेगा। तो इससे आपको काफ़ी सारे कैरेक्टर पता चल गए। और अगर आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं कि प्लेन मिरर में किस तरीके की आपकी इमेज फॉर्मेशन होती है। अब देखिए यहाँ पे कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, जैसे कि प्लेन मिरर के बारे में सबसे पहले बता रखा है कि ये आपका वर्चुअल और इरेक्ट इमेज बनाती है। वर्चुअल मतलब अभिसारी ये आपका यहाँ पे प्रतिबिंब बनाती है जो ये आपका मिरर के पीछे बनता है। इसके अलावा इरेक्ट यानी कि सीधा होता है, जैसा ऑब्जेक्ट होगा वैसी इमेज होगा। साथ ही साथ इसका साइज आपका ऑब्जेक्ट के साइज के बराबर होता है और ये मिरर के पीछे बनता है। इसके अलावा ये देखने में कैसा होता है, ये लेटरली इन्वर्टेड होता है। लेटरली इन्वर्टेड का क्या मतलब है, लेटरली इन्वर्टेड मतलब ऑब्जेक्ट आपका, अगर आपका राइट हैंड आपका आप मिरर में देखोगे तो वो लेफ्ट साइड दिखाई देगा। और इस चीज़ के लिए एक इमेज यहाँ पे दिखा रखा है कि अगर आप यहाँ पर लेटरल इन्वर्जन देखना चाहते हो तो आप खुद को शीशे के सामने देख सकते हो। जो आपका राइट हैंड का साइड है वहाँ पे आपको लेफ्ट आपका दिखाई देगा, लेफ्ट वाला साइड राइट में। और यही चीज़ आपको एम्बुलेंस में भी दिखाई पड़ती है, जो कि एनसीईआरटी में इस चीज़ को मेंशन किया गया है। इसके अलावा देखिए अगर हम आगे बढ़ें तो लाइट में यहाँ पे डिस्पर्जन भी होता है। जब कभी भी लाइट जो है आपका यहाँ पर प्रिज्म से टकराती है, और आप कहेंगे कि नेचर में तो प्रिज्म होते नहीं है, नेचर में जैसे कि वाटर ड्रॉपलेट से टकराएगी जो कि आपका रेनबो फॉर्मेशन में भी होता है, तब आपका ये जो वाइट लाइट होती है ये सेवन कलर में स्प्लिट हो जाती है। और लाइट आपके जब सेवन कलर में स्प्लिट होती है, इस प्रोसेस को हम बोलते हैं डिस्पर्जन ऑफ लाइट। इसके बारे में भी हमारे एनसीईआरटी में मेंशन किया गया है। इसके साथ साथ यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल, कुछ उदाहरण दे रखे हैं डिस्पर्जन ऑफ लाइट के, जैसे कि रेनबो फॉर्म होना। इसके अलावा जो आपके सनलाइट जो आपके प्रिज्म से पास होती है और जो नेचुरल प्रिज्म है वो क्या है, नेचुरल प्रिज्म आपका वाटर ड्रॉपलेट है, यानी कि पानी की जो छोटी छोटी बूंदें होती हैं वो आपका नेचुरल प्रिज्म का काम करती है। इसी वजह से बारिश के बाद जो छोटे छोटे वाटर ड्रॉपलेट रह जाते हैं हमारे एटमॉस्फेयर में, वायुमंडल में, उसी से ही यहाँ पे लाइट आपका पास होके हमें रेनबो फॉर्मेशन दिखाई पड़ता है। इसके अलावा देखिए अगर हम आगे बढ़ते हैं तो कुछ और यहाँ पे उदाहरण यहाँ पे दे रखे हैं कि आपको ये डिस्पर्जन कहाँ कहाँ देखने को मिल जाएगा। तो आपने देखा भी होगा रेनबो में, प्रिज्म में, इसके अलावा कॉम्पैक्ट डिस्क जो सीडी वगैरह पहले के टाइम में यूज़ की जाती थी, इसके अलावा ट्रांसमिशन में आपको इन सब चीज़ों में यहाँ पे डिस्पर्जन देखने को मिल जाएगा, जहाँ पे आपको मल्टीपल कलर यहाँ पे दिखाई पड़ते हैं। इसके साथ साथ अगर हम आगे देखें तो देखिए अब हम डिस्कस करेंगे स्फेरिकल मिरर के बारे में। अभी मैंने प्लेन मिरर को डिस्कस किया। स्फेरिकल मिरर की बात करूं तो इनका जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस होता है वो कैसा होता है, कर्व होता है। इसको याद करने के लिए क्या है, आपको दो टर्म आपको याद रखनी है। अब देखिए यहाँ पे क्या होता है, ये मैंने बनाया आपके लिए, सबसे पहले ये जो बनाया ये आपका है कॉन्केव। कॉन्केव में याद रखेंगे कि केव वाली साइड से आपकी लाइट पास होगी और कॉन्वेक्स में इसका उल्टा केव वाली साइड से लाइट पास नहीं होती। और क्योंकि इसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस कर्व होता है तो इस तरीके से आपकी रेज यहाँ पे आती हैं। अब देखिए इसके बारे में और डिटेल में अगर हम देखें तो इनके बारे में बता रखा है कि जो कॉन्केव मिरर होता है इसमें रिफ्लेक्टिंग सरफेस अंदर की साइड से होता है, जैसे कि मैंने कहा कि इस तरीके से आपकी लाइट पास होंगी, और ये कन्वर्जिंग मिरर होता है, सारी रेज को आपस में कन्वर्ज कर देता है, इकट्ठा कर देता है। इसके अलावा कॉन्वेक्स मिरर का जो रिफ्लेक्टिंग सरफेस होता है वो बाहर की साइड से होता है इस तरीके से, और अंदर की साइड आपका पॉलिश होता है, और ये डाइवर्जिंग मिरर होता है, ये रेज को और दूर फैला देता है। इसके साथ साथ आपके पेपर में इनके कुछ यूजेस वगैरह भी पूछ लेते हैं, जैसे कि कॉन्केव मिरर जो होता है आपके टॉर्च में, सर्च लाइट में, व्हीकल की हेडलाइट में, इनमें प्रयोग किया जाता है। डेंटिस्ट भी आपके दांतों को चेक करने के लिए इसका प्रयोग करते हैं। शेविंग मिरर के फॉर्म में भी यूज़ किया जाता है, सोलर फर्नेंस में भी लगाया जाता है। तो ये आपका स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन बना के ये पूछ लेते हैं कि कॉन्केव मिरर किस में यूज़ होता है, कॉन्वेक्स मिरर किस में यूज़ होता है। तो इस तरीके के प्रश्न आपके पेपर में पूछ लिए जाते हैं। इसके साथ साथ अगर हम आगे देखें तो देखिए जो कॉन्वेक्स मिरर है इसे जो गाड़ी में जो साइड में रेयर व्यू मिरर होते हैं उनमें यूज़ किया जाता है, ताकि एक वाइड कवरेज पीछे का आ सके, पीछे कितनी गाड़ियां हैं, कितने डिस्टेंस में है वो पता चल सके। इसके अलावा यहाँ पे बोल रखा है कि ट्रैफिक लाइट विजन में भी इसका प्रयोग किया जाता है और सिक्योरिटी मिरर के फॉर्म में भी।
तो आपको ये याद रखना है कि कॉन्केव मिरर और कॉन्वेक्स मिरर आपका किन जगहों में प्रयोग किए जाते हैं। अब देखिए एक प्रश्न यहाँ पे लिया हुआ है जिसमें आपको प्लेन मिरर के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स दे दिए और आपको बताना है कि इनमें से क्या सही है। सबसे पहले ये इरेक्ट इमेज बनाता है, यानी कि सीधा इमेज बनाता है, ये सही है। इसमें रियल इमेज नहीं बनती, इसमें वर्चुअल इमेज बनती है, ये चीज़ आपको करेक्ट होगा। इसके अलावा लेटरली इन्वर्टेड, लेफ्ट साइड आपका राइट साइड में दिखता है, ये सही है। और इमेज डिस्टेंस ऑब्जेक्ट डिस्टेंस के बराबर होते हैं, तो ये भी आपका सही है। तो यहाँ पे वो ऑप्शन सही है जिसमें बी ना देके बाकी सारी चीज़ें दे रखी है, यानी कि सेकंड जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर है। तो इस तरीके के क्वेश्चन आपके लाइट चैप्टर से प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। अब देखिए यहाँ पे ये जो आपका क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन और एक और क्वेश्चन मैं आपको दूंगी जो कि आपका सेकंड और थर्ड क्वेश्चन आपका यहाँ पे होमवर्क क्वेश्चन होगा। इन दोनों क्वेश्चंस को आप रीड करिए। अगर आपने कॉन्सेप्ट अच्छे से देख लिए तो मुझे नहीं लगता कि आपसे ये क्वेश्चन नहीं हो पाएंगे। तो ये सेकंड और थर्ड क्वेश्चन आपका होमवर्क क्वेश्चन है, आपको बताना है। और हाँ, लाइट हमेशा स्ट्रेट लाइन में ही ट्रैवल करती है। क्लास सिक्स के एनसीईआरटी में हमें एक एक्टिविटी के थ्रू भी बता रखा है कि एक कैंडल को दो बच्चे देख रहे हैं, एक सीधे रॉड से और एक टेढ़े रॉड से। जो सीधे रॉड से दिख रहा है उसको वो लाइट रे दिखाई पड़ रही है, क्योंकि लाइट हमेशा स्ट्रेट पाथ में ही ट्रैवल करती है। तो सेकेंड और थर्ड क्वेश्चन आपका होमवर्क क्वेश्चन है, आपको बताना है कमेंट सेक्शन में कि क्या करेक्ट आंसर है। आई होप ये सेशन आपको पसंद आया होगा। इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.